Hello everyone, welcome to back to basic channel. आज हम जो है वो research डिज़ाइन के बारे में पढ़ने वाले हैं, जिसमें हम जो है देखेंगे लॉन्गिट्यूडनल research क्या होती है, crosssectional research क्या होती है, cohort research, prospective research, retrospective research और जो है cross sequential research. इन सभी में क्या डिफरेंस होता है इनके बारे में देखेंगे। इन्हें जो है हम सिक्स research को जो है हम डिटेल में पढ़ने वाले हैं। आइए शुरू करते हैं अपने इस वीडियो को। इस वीडियो में जो है हम लॉन्गिट्यूडनल research के बारे में पढ़ने वाले हैं। लॉन्गिट्यूडनल research क्या होती है? ये research जो है वो लंबे समय तक चलती है, 10 साल, 20 साल। डाटा जो है वो एक ही सैंपल से, एक ही ग्रुप से जो है वो अलग-अलग टाइम पीरियड में जो है वो कलेक्ट किया जाता है और उसमें एग्जामिन देखा जाता है क्या चेंजेस जो है वो समय के साथ-साथ आ रहे हैं। जैसे इसे एक एग्जाम्पल से समझिए, आपको ये देखना है एक बच्चे की पर्सनैलिटी किस तरह या एक बच्चे में मोरल डेवलपमेंट जो है वो किस तरह डेवलप होता है ओवरऑल पीरियड ऑफ टाइम। आपने जो है एक ग्रुप लिया बच्चों का, जिसमें जो है वो 2 साल के जो है बच्चे थे, वो जब वो बच्चे 2 साल के थे आपने ग्रुप बनाया, उन्हें के जो है वो आपने उन पर जो है वो स्टडी करना शुरू किया, उनके जो है वो मेजरमेंट ली, उनके जो है वो डाटा कलेक्ट किया। वही ग्रुप, वही जो है बच्चों का ग्रुप जब 3 साल का हो गया तब उनसे डाटा कलेक्ट किया, वही ग्रुप जब 5 साल के हो गया तब उनसे डाटा कलेक्ट किया, वही जब 10 साल के हो गए तब उनसे जो है वो डाटा कलेक्ट किया। लॉन्गिट्यूडनल research में यही होता है, आप जो है ओवरऑल पीरियड ऑफ टाइम एक ही सैंपल पर जो है वो डाटा कलेक्ट करते हैं, एक ही समय एक अलग-अलग टाइम पर जो है वो डाटा कलेक्ट करते हैं। ओवरऑल पीरियड ऑफ टाइम क्या-क्या पर्सनैलिटी में क्या क्या कैसे जो है वो मोरल डेवलपमेंट हो रहा है एक बच्चे में। एक बच्चा जब 2 साल का होता है उस टाइम पे वो जब वो बच्चों का ग्रुप है जो उसमें जब वो 2 साल के थे तब उनमें क्या कितना मोरल डेवलपमेंट हुआ, जब वे 5 साल के हुए तब कितना हुआ, वही ग्रुप जब 10 साल के हुआ, वही जब बच्चों का ग्रुप 10 साल के हुआ तब कितना जो है उनके अंदर डेवलपमेंट हुआ। तो इस तरह से जो है वो लॉन्गिट्यूडनल research जो है वो चलती है, बहुत ही टाइम कंज्यूमिंग होती है, लंबा समय जो है ये research लेती है, जो है इसमें कॉस्ट ज़्यादा लगती है क्योंकि मेंटेनेंस करके रखना, सैंपल्स को जो है इकट्ठा करते रहना एक ही उसमें, तो ये जो है बहुत ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग हो जाता है, कॉस्टली जो है ये लॉन्गिट्यूडनल research जो है वो पड़ जाती है। इससे नेक्स्ट जो है हम देखते हैं crosssectional research. Crosssectional research में क्या होता है? लॉन्गिट्यूडनल research में तो हम जो है वो data overall period of time collect कर रहे थे, लेकिन crosssectional research में क्या होगा, एक ही समय में हमने जो है वो दो साल के बच्चे भी ले लिए, पाँच साल के भी ले लिए, सात साल के भी ले लिए और दस साल के भी। जो बच्चे की एज दो साल थी उनका सैंपल ले लिया, जो पाँच साल के थे उनकी ले लिया, जो सात साल के थे उनका ले लिया, दस साल के थे उनका ले लिया। एक ही टाइम में जो अलग अलग बच्चे थे, जो अलग अलग एज में हैं, तो उनका जो है वो सैंपल ले लिया और उनमें जो है वो स्टडी की कि किस तरह से दो साल के बच्चे में किस तरह मोरल डेवलपमेंट हो रही है, पाँच साल का कौन सी स्टेज पर पहुँचा है मोरल डेवलपमेंट की, ऐसे ही सात साल का, ऐसे ही दस साल का। तो ऐसे जो है वो क्रॉस सेक्शनल research जो है वर्क करती है, जिसमें आप जो है वो सैंपल, आप जो है वो डाटा कलेक्ट करते हैं एक ही टाइम में। ये जो है एक ही समय में जो है आप डाटा कलेक्ट कर लेते हैं अलग अलग एज ग्रुप से, अलग अलग जो है वो ग्रुप से, ताकि जो है आपका टाइम जो है वो बच सके, कॉस्ट जो है वो बच सके। लॉन्गिट्यूडनल research में जो है क्या होता है, टाइम कंज्यूमिंग बहुत होती है, कॉस्ट इफेक्टिवनेस बहुत ज़्यादा होती है। इसमें क्या होता है, सब्जेक्ट लॉस होने के चांसेस जो है वो लॉन्गिट्यूडनल research में बढ़ जाते हैं। इसमें जो है एक सब्जेक्ट जो है इसमें इथिकल इश्यू भी आ जाते हैं कि जो है सब्जेक्ट अगर जाना चाहे तो उसे जाने दिया जाएगा, उसे ये नहीं कहा जाएगा कि डाटा जो है वो आपको देना है देना है, ऐसा नहीं, उसकी जो है वो कंसेंट भी ज़रूरी है। तो लॉन्गिट्यूडनल research में क्या देखा जाता है, मोस्टली जो है वो सब्जेक्ट लॉस हो जाता है। सब्जेक्ट जो है वो research को इतने लंबे समय तक एक ही सब्जेक्ट के साथ वर्क करना, एक ही ग्रुप के साथ वर्क करना, उनसे डाटा कलेक्ट करना बहुत ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक हो जाता है। इसलिए जो है वो लॉन्गिट्यूडनल research इतनी इफेक्टिव नहीं मानी जाती। लेकिन crosssectional research में क्या होता है, डाटा जो है वो एक ही बार में हम कलेक्ट कर लेते हैं, इसमें जो है वो टाइम भी सेव हो जाता है, कॉस्ट इफेक्टिव भी होती है ये। तो इस तरह से जो है वो crosssectional research को ज़्यादा प्रेफर किया जाता है, लॉन्गिट्यूडनल research को जो है वो इतना प्रेफर जो है वो रिसर्चर नहीं करते हैं। तो ये जो है वो दो मेन research थी जिनमें हमने डिफरेंस देखा, लॉन्गिट्यूडनल research और जो है crosssectional research. इससे ही एक रिलेटेड research है cross sequential research. इसमें क्या होगा, इसमें जो है वो दोनों का कॉम्बिनेशन होता है, crosssectional research का भी और लॉन्गिट्यूडनल research का भी। इसे एक एग्जांपल से देखिए, आपने जो है वो अपना एक ऐसा सैंपल लिया जिसमें पाँच साल के बच्चे भी हैं, सात साल के भी हैं और दस साल के भी हैं। सारा जो है एक सैंपल बना लिया। अब क्या करते हैं, उस सैंपल को जो है आपने जो है दो साल तक स्टडी किया, पाँच साल तक स्टडी किया, दस साल तक स्टडी किया। हर ग्रुप के रिप्रेजेंटेटिव भी उसमें है जो crosssectional research बन गई, और उस उसी ग्रुप को जो है वो लंबे समय तक आप स्टडी कर रहे हैं, जो लॉन्गिट्यूडनल research के गुण हैं। तो cross sectional research cross sequential research में क्या होता है, crosssectional research के भी गुण होते हैं और लॉन्गिट्यूडनल research के भी गुण होते हैं। तो इन दोनों के कॉम्बिनेशन से जो है वो बनता है crosssectional research, जिसे cohort sequential research भी कह देते हैं। तो हमने इन तीनों में क्लियर कट जो है वो डिफरेंस देखा, जिसमें हमने देखा longitudinal research over the period of time जो है हम सैंपल की स्टडी करते हैं। crosssectional research में क्या होता है, एक ही टाइम पर जो है हम अलग-अलग सैंपल्स को जो है वो कलेक्ट कर लेते हैं, दो साल, पाँच साल, दस साल के ईयर के जितने भी बच्चे हैं उन सब के। और crosssectional research में क्या हुआ, इन दोनों का कॉम्बिनेशन होता है, जिसमें जो है वो अलग-अलग रिप्रेजेंटेटिव भी होते हैं सैंपल और जो उन्हें लंबे समय तक जो है वो स्टडी भी किया जा रहा है। तो crosssectional research में दोनों के ही गुण होते हैं। तो ये जो है वो तीनों जो है वो डिफरेंस थे, क्या इनमें डिफरेंस होता है इन अलग-अलग research में। अब जो है हम नेक्स्ट पढ़ते हैं cohort research. Cohort research में क्या होता है, cohort का क्या मतलब होता है? cohort का मतलब होता है ऐसा ग्रुप जिसके जो है वो करेक्टरिस्टिक जो है वो सिमिलर हो, करेक्टरिस्टिक जो है वो मिलती जुलती हो, उसे जो है वो cohort कह देते हैं। जैसे एक एग्जाम्पल से समझिए, एक जो है बच्चा अर्थक्वेक आया तो और उस टाइम पर जिसने भी उस अर्थक्वेक को फेस किया उससे जो भी इफेक्टिव हुए, किसी को जो है बहुत नुकसान हुआ, घर टूट गए, किसी का जो है वो उस इंजरी हो गई, तो वो क्या है, cohort है। ऐसा ग्रुप जिसकी सिमिलर करेक्टरिस्टिक हो, जो वो सेम करेक्टरिस्टिक हो, जिन्होंने एक प्रॉब्लम को जो है वो प्रॉब्लम को या जो है एक सिचुएशन में एक टाइम पर सेम में हो, तो उसे जो है वो cohort कह देते हैं। जैसे एक इंस्टीट्यूशन में मान लो या एक कॉलेज या यूनिवर्सिटी में अगर कोई पढ़ रहा है तो वो क्या है, एक cohort ग्रुप हो गया। ऐसे बच्चे जिनकी करेक्टरिस्टिक सिमिलर है, जिसमें जो है वो बाईस, सभी जो है वो मैक्सिमम बच्चे बाईस से चौबीस साल के होंगे, सभी ने जो है वो ग्रेजुएशन कर रखी होगी, सभी ने जो है वो कुछ सब्जेक्ट जो है अगर psychology के हैं तो उन्होंने जो है पहले से ही बीए कर रखी होगी या बीए psychology कर रखी होगी या बीएड कर रखी होगी। तो ऐसा क्या है, cohort क्या होते हैं, ऐसा ग्रुप जिसकी करेक्टरिस्टिक जो है वो सिमिलर होती है। तो अगर हम उस ग्रुप पर स्टडी करते हैं तो उसे जो है वो cohort का जो है वो कहा जाता है। सिंगल cohort को हम जो है लंबे समय तक स्टडी करते हैं। जैसे हमने ले लिया एक एग्जाम्पल, जिसने जो है वो जो है वो फ्लड को फेस किया, तो वो फ्लड को जिस भी लोगों जिन जिन ग्रुप ने फेस किया जिस, तो वो हमारा एक cohort हो गया। तो उस ग्रुप पर उन फ्लड सर्वाइवर को जो है हम स्टडी करते हैं तो उसे जो है वो cohort स्टडी जो है वो कहा जाता है। तो इसमें क्या होता है, एक सिमिलर करेक्टरिस्टिक के लोगों को स्टडी करना जो वो cohort research में आता है।
नेक्स्ट जो है हम देखते हैं प्रोस्पेक्टिव स्टडी और रेट्रोस्पेक्टिव स्टडी में क्या डिफरेंस होता है। प्रोस्पेक्टिव स्टडी में क्या होता है, एक ग्रुप जिसकी हम जो है वो सालों तक स्टडी कर रहे हैं और उससे जो है हम कुछ फ्यूचर को प्रेडिक्ट करने वाले हैं। जैसे हमने जो है कुछ लोगों को लाइफस्टाइल को जो है वो पाँच साल तक जो है वो क्या किया, ऑब्जर्व किया, उस पर स्टडी की और उसके लाइफस्टाइल से हमने ये रिजल्ट निकाला कि इससे जो है वो हेल्थ इफेक्ट होती है। तो एस प्रोस्पेक्टिव स्टडी एक ऐसी स्टडी होती है जिसमें हम research इसलिए करते हैं ताकि जो है हम फ्यूचर को प्रेडिक्ट कर सके, तो इसे जो है वो प्रोस्पेक्टिव स्टडी कहा जाता है। एक होता है रेट्रोस्पेक्टिव स्टडी। हम जो है इसमें क्या करने वाले हैं, पास्ट को समझना चाहते हैं, पास्ट को देखना चाहते हैं कि एक कोई जो है वो प्रॉब्लम हुई तो उसके पीछे का कारण क्या था, तो उसे जो है हम अगर स्टडी करते हैं तो उसे जो है वो रेट्रोस्पेक्टिव स्टडी कहते हैं। जैसे मान लीजिए कुछ लोगों को जो है वो कैंसर हो गया, हमने जो है एक ऐसा ग्रुप लिया जिन्हें कैंसर है या जिन्हें अस्थमा है, हमने ऐसा ग्रुप लिया। तो अब हमने उनको ये देखा कि उन्होंने अपने लाइफस्टाइल में क्या-क्या काम किया जिसकी वजह से उन्हें अस्थमा हुआ। तो हमने क्या करा, कुछ इफेक्ट हुआ पहले से ही हो गया जो, और अब हम देखना चाहते हैं पास्ट में जाकर कि उन्होंने ऐसा क्या किया जिसकी वजह से उन्हें अस्थमा हुआ। तो अगर हम पास्ट को तो जो है पढ़ना चाहते हैं तो हम रेट्रोस्पेक्टिव स्टडी करते हैं, और अगर हमने जो है फ्यूचर को प्रिडिक्ट करना है तो उसके लिए जो है वो प्रोस्पेक्टिव स्टडी जो है वो की जाती है। इस वीडियो में बस इतना ही। हमने जो है वो क्लियर डिफरेंस देख लिया कि क्या इन सभी research में क्या डिफरेंस होता है और इनकी डिटेल जो है वो स्टडी की एग्जाम्पल के साथ। इस वीडियो में बस इतना ही। Thank you for watching this video. Like, comment और सब्सक्राइब करें हमारे चैनल Backtobasics को।